दोस्तो नमस्कार क्या आप सही और गलत की तुलना पालिटी के हिसाब से होगी अगर बीजेपी करती है तो उसे किसी और नज़र से देखा जाएगा और अगर विपक्ष करती है तो उसे किसी और नज़र से देखा जाएगा जिस तरीके से लगातार गोधी मीडिया पत्रकार कल सही exclusive पे नाम पे लगातार आपको बदाने की कोशिश कर रहे है कि TMC सांसद ने देखे कैसे मिमिक्री की है संसद के बाहर लगातार उपराश्टपती का अपमान करते वे TMC सांसद कल्यान बेनरजी दिखाई दिये लगातार ये ब्रेकिंग कल सही चलते हुए दिखाई दिरी लेकिन इस भी बड़ी खबर को पूरी तरीके से दबाने की कोशिश की गई 141 सांसदों का निलंबन कर दिया गया है इसके बाद ये खबर जादा बड़ी थी या फिर मिमिक्री की खबर जादा बड़ी थी जिस तरीके से मिमिक्री की खबर लगातार हर एक पत्रकार हर एक गोधी मीडिया एंकर दिखातने की कोशिश कर रहा है क्या वो जरूरी था जनता गोधिखाना या फिर देश में जो आस तक नहीं हुआ एक सो एक तालिस सांसदों का निलंबन हो चुका है आपके बगल में तस्वीर मैंने लगा दिया है जो स्री निवास भीवी ने शेयर किया है ये देख सकते हैं आप ऐसा लग रहा है कि एक्जाम क्लियर किया हो और बच्चों की फो लगता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पर बोड में बस इतना फरक है कि जिन लोगों को सेस्पेंट किया गया है जिन लोगों को संसत के बाहर पूरे शेशन के लिए निकाल दिया गया है उनकी तस्वीर यहाँ पर मौजूद है ये बड़ी ख़बर मिमिक्री की है मिमिक संसत के बाहर अगर कोई इंसान मिमिक्री करता है तो वो कैसे गलत हो जाता है और अगर वो गलत है तो यह कैसे सही हो जाताथा सही और गलत को पार्टी के हिसाब से क्या आप देखा जाएगा वक्त के हिसाब से क्या देखा जाएगा यह मेरा सवाल है और इस बीच में आपको दोस्तों ये भी बताना चाहूँगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताईगा आपके हिसाब से 141 सांसोदों का जो निलंबन हुआ है वो बड़ी खबर है उसे दिन राथ देखाना चाहिए या फिर ऐसी खबर को देखाना चाहिए जहाँ पर मिमिक्री होते वे दिखाई देरी ये ज़ादा बड़ी खबर है खबर आप सोचिएगा आज तक जो देश में देखने को नहीं मिला वो देखने को मिल रहा है 141 सांसोदों का निलंबन हो गया और दूसरी तरफ मिमिक्री को लेकर लगातार खबर बताई जा रही है जो दूसरी बार देखने को मिल रहा है क्योंकि इससे पहले प्रधान मंत्री संसत के अंदर मिमिक्री करते वे दिखाई दिये तो ये पहली बार तो देखने को नहीं मिला इससे पहले भी देखने को मिला है तो बड़ी खबर क्या है? यह आपके सामने है जो अभी तक नहीं हुआ वो होता हुआ दिखाए दिया ये बड़ी खबर है संसत्स से 141 सांसदों का निलंबन हो गया है वो बड़ी खबर है या फिर मिमिक्री बड़ी खबर है आपके सामने बिना देरी के प्रधान मंतरी नरिन मुदी का वीडियो लाने चोंगा जो कॉंग्रेस के तरफ से शेर होता हुआ दिखाई देरे विपक्ष के तरफ से लगातार शेर होता हुआ दिखाई देरे उठो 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 कैसे आखोली जा रही है कैसे बंत की जा रही है इतनी जल्दमागी क्या है बैनर जी करते विये दिखाई दिये तो वो भी मिमिक्री नहीं होगी गलत है तो दोनों गलत है, सही है तो दोनों सही है हाला कि इस बीच मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा जिस तरीके से कल्यान बेनर जी उप रास्पती को लेकर मेमिक्री करते वे दिखाई दिये, एक्टिंग करते वे दिखाई दिये मैं उसका समर्थन नहीं करता मेरे हिसाब से गलत है तो दोनों गलत है सही है तो दोनों सही है लेकिन मेरे हिसाब से तो पूरी तरीके से मेविक्री करना संसत के अंदर गलत है क्योंकि गरिमा होती है संसत की संसत के अंदर इस तरीके के हरकत इस तरीके काम नहीं होने चाहिए ना ही संसत के अंदर ना ही संसत के बाहर अब सवाल उपता हुआ दिखाई देता है कि क्या संसत के अंदर अगर बात की जाए हर जगे प्रधान मंतरी नहीं मोधी ही रहेंगे मोदी ही मोदी हर जगे दिखेंगे हर सीट पे मोदी होंगे सवाल पूछने वाले भी मोदी होंगे और सवाल का जवाब देने वाले भी मोदी होंगे क्योंकि ये तस्वीर लगतार सोशल मीडिया पे तैरते वे दिखाई दे रहे हैं कई लोग इस edited pic को share करते वे दिखाई दे रहे हैं फोटोचॉप pic है जहां पे लोग अपनी विचारधारा अब share कर रहे हैं क्योंकि 141 सांसदों का निलंबन हो चुका है क्या इसके बाद सवाल उगता है कि कोई सवाल पूछ पाएगा प्रधान मिंत्री नरेन मुदी के सामने बीजीपी के सामने कोई सवाल अपना रख पाएगा क्योंकि 141 बड़ा नंबर होता है आपको समझना होगा इस बात और इसे लेकर जरूर से जरूर गोधी मीडिया पत्रकारों को एक बार सोचना चाहिए कि खबर बताना जरूरी है देश को पता चलना चाहिए कि क्या संसत के अंदर होता हुआ दिखाई दे रहा है अगर विपक्षी नहीं होगी तो आवाज उठाने वाला कौन रह जाएगा इसी वज़े से सोचल मीडिया पे कुछ लोगों ने पत्रकारों का काम करना शुरू कर दिया है हलाकि ये मजाग के तरीके से देखा जा रहा है लेकिन इसमें कई बाते आपको समझ में आ जाएगी जहाँ पर ये बताने की जन्ता के तरफ से कोशिश की जारी है कि क्या अब प्रधान मंत्री हर सीट पर होंगे संसर्थ के अंदर अगर 141 लोगों को बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता है तो क्या कोई आवाज उठाने वाला रह जाएगा मैं आपको दोस्तों बताना चाओंगा प्रकाश राज ने भी इसी को शेर किया है साथी साथ कैप्शन लिखते वे दिखाई दे रहे हैं Mother of Democracy One Nation One Dash इसके आगे डैश उन्होंने दे रखा है जगे छोड़ रखी है यहां पर प्रकाश राज ने आगे कैप्शन में लिखा हुआ है fill in the gap hashtag just asking यह बात प्रकाश राज दिखते हुए दिखाई दे रहे हैं साथी साथ वही edited photo लगाते हुए प्रकाश राज भी दिखाई दे रहे हैं अब सवाल उठता है कि क्या संसद में जो आज तक देखने को नहीं मिला 141 संसदों का निलंबन हो चुका है इसके बाद क्या में इस्ट्री मीडिया सवाल उठाईगी कि अगर विपक्षी नहीं रहेगा तो संसद के अंदर अवास कौन उठाएगा लगातार जो नीतिया बना का जो राश्टा दिकाया गया वो ज्यादा जरूरी था मैं चाहूंगा आपकिस तरीकेसे बढ़रे को को सब्सक्राइब अब वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा दोस्तों अपना ख्यान रखियेगा नवज पार चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले